दोस्तों, जैसे हम जानते हैं कि Realty sector बहुत अभी आउट परफॉर्म कर रहा है, जैसे कि हम D L F Oberoi realty ये सब अच्छे स्टॉक्स चल रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम ऐसे एक स्मॉल कैप रियलिटी कंपनी के बारे में बात करेंगे, जिसका हाई पोटेंशियल है फ्यूचर में और इसने ऑलरेडी 1450 परसेंट का रिटर्न्स ऑलरेडी दिया है और इसके रिजल्ट्स कैसे आए और इसने प्रॉफिट मतलब प्रॉफिट में डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है ये कंपनी ने। तो इस कंपनी के बारे में पूरा इन डिटेल में जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, स्टॉक का नाम है अनंतराज लिमिटेड। दोस्तों, अनंतराज लिमिटेड ने लास्ट फ्यू क्वार्टर्स में बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल परफॉर्मेंस दर्ज की है। अगर हम Q four F Y twenty three की बात करें तो कंपनी ने profit forty six point two nine crore declare किया है। और अगर हम बात करें Q four F Y twenty three के रेवेन्यूज़ की बात करें, ठीक है, तो वो अबाउट टू एटी क्रोर्स में आया है। वो जो ईयर ऑन ईयर में twenty nine point seven five percent यानी तकरीबन थर्टी परसेंट का ग्रोथ रेवेन्यू में हुआ है, अगर हम एक साल की बात करें, वाई ओ वाई बेसिस में बात करें तो। और कंपनीज का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो वन ज़ीरो नाइन परसेंट बढ़ा है, जो कि अभी eighty three point four one crore पे है। अगर इबिटा की बात करें तो कंपनी 73.67 करोड़ डिक्लेयर किया है, जो कि बढ़कर 194 परसेंट वाई ओ वाई बेसिस में 194 परसेंट ग्रोथ इबिटा में हुआ है। तो ये बहुत ड्रास्टिक है किसी भी स्मॉल कैप रियलिटी कंपनी के लिए। और कंपनी ने अभी जो डिविडेंड, फाइनल डिविडेंड जो डिक्लेयर किया है वो है 0.5 पर इक्विटी शेयर। दोस्तों, face value of two two rupees, अगर लेट से आपके पास अगर हज़ार शेयर्स है तो आपको पर शेयर के पीछे पॉइंट फाइव रुपीज़ का डिविडेंड मिलेगा, यानी कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ का आपको डिविडेंड मिलेगा बैंक में आपके। तो दोस्तों, जो अगर शेयर्स की बात करें तो 52 वीक हाई लगा है, फ्रेश 52 वीक हाई लगा है अनंतराज ने 156.95 फ्राइडे के दिन। दोस्तों, अगर कंपनी की बात करें तो बेसिकली ये आईटी पार्क्स बनाती है, हॉस्पिटल प्रोजेक्ट्स बनाती है, ऑफिस कॉम्प्लेक्स बनाती है, शॉपिंग मॉल्स बनाती है, और जो इनके प्रोजेक्ट्स है वो दिल्ली, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, राजस्थान और एनसीआर ये एरियाज में ये बेसिकली ये आईटी कंपनीज और जो भी मतलब ऑफिस रेसिडेंशियल है ये सब अनंतराज बनाती है ये सब स्टेट्स के लिए। तो सर, ये ऑलरेडी मल्टी बैगर बन चुका है अनंतराज। अगर हम इसके लास्ट थ्री इयर्स की बात करें तो इसने one thousand four fifty percent का रिटर्न दिया है। तो सर, अभी हम थोड़ा स्टॉक के फाइनेंशियल्स की बात करेंगे। दोस्तों, अनंतराज लिमिटेड का स्टॉक अभी चल रहा है one fifty eight rupees current market price है। और अगर फिफ्टी टू वीक हाई और लो की बात करें तो वन सिक्सटी जो अभी हाई पे चल रहा है, फिफ्टी टू वीक हाई पे चल रहा है। और अगर लो की बात करें तो फोर्टी टू रुपीज़, यानी एक साल में फोर्टी टू रुपीज़ से वन सिक्सटी रुपीज़ स्टॉक गया है। ये बहुत ही इसका R O C R O E देखेंगे तो थोड़ा ओवरऑल कम है सिक्स परसेंट, क्योंकि ये रियलिटी स्टॉक है। आफ्टर ऑल ये अभी आने वाले दिनों में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकता है और इसका स्टॉक के टारगेट्स हो सकते हैं टू हंड्रेड, टू ट्वेंटी तक भी जा सकता है नेक्स्ट वन ईयर में इसके टारगेट्स है। तो दोस्तों, इसमें आप वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो अनंतराज को और इसको मॉनिटर कर सकते हो। आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ज़रूर लीजिएगा इन्वेस्ट करने से पहले। दोस्तों, ऐसे ही स्टॉक स्मॉल कैप कंपनीज जो मल्टी बैगर बन सकता है फ्यूचर में, अच्छे पोटेंशियल रखते हैं, ऐसे वाले स्टॉक्स को अगर आपको जानना है चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.